इन दिनों ऑनलाइन fraud करने वाले भी काफी अपडेटेड रहते हैं। नई सर्विस आई नहीं कि उसको लेकर fraud करना शुरू कर दिया है। अभी इंडिया में पूरी तरह से 5G अवेलेबल भी नहीं हुआ है, सभी लोग इसे यूज भी नहीं कर पाए हैं, लेकिन उससे पहले ही ऑनलाइन fraud करने वालों ने 5G के नाम से fraud करना शुरू कर दिया है। अगर आपको मोबाइल में 5G के नाम से इस तरह का मैसेज आता है तो सतर्क हो जाइए। एक झटके में आपकी जिंदगी भर की कमाई खत्म हो सकती है, क्योंकि इन दिनों ऑनलाइन fraud वाले 5G सर्विसेज उपलब्ध करवाने के नाम पर fraud कर रहे हैं। ये फ्रॉडस्टर्स airtel, jio के कस्टमर केयर सर्विस वाले बनकर लोगों को call करते हैं और कहते हैं कि हम आपकी सिम को 4G से 5G में करवाएंगे और उसके लिए ये उन लोगों को एक लिंक भेजते हैं और उस लिंक में उन लोगों को कहते हैं कि आपको अपनी इन्फॉर्मेशन भेजनी है। इन इन्फॉर्मेशन में कुछ ऐसी पर्सनल इन्फॉर्मेशन भी होती है जिससे वो आपका बैंक और आपके अकाउंट्स को ट्रैक कर लेते हैं और उसके बाद आपकी कमाई उड़ा लेते हैं। इस तरह के फ्रॉड्स कई लोगों के साथ हुए, जिसके बाद अथॉरिटीज ने एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर कोई भी इस तरह से 4G और 5G के नाम से आपको call करे और आपसे आपका अकाउंट नंबर या कुछ ट्रांजैक्शन का ओटीपी आपको देने के लिए कहे तो कभी मत दें। ऐसा करने से आपको 5G सर्विस तो नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ, आपकी जिंदगी भर की कमाई जरूर साफ हो सकती है।